नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग की नई शिक्षक नियमावली ने शिक्षकों के बीच भेद पैदा कर दिया है। शिक्षा विभाग द्वारा नवनियुक्त BPSC शिक्षक जहां इस नई नियमावली से काफ़ी खुश हैं, तो वहीं दूसरी ओर नियोजित शिक्षक नई स्थानांतरण नीति से काफ़ी नाराज दिखाई दे रहे हैं। नियोजित शिक्षकों का कहना है कि नई ट्रांसफर नीति उनके घर से उन्हें दूर कर रहा है, जबकि BPSC शिक्षकों का कहना है कि ये काफ़ी सराहनीय ट्रांसफर नीति है जो शिक्षकों को उनके घर के करीब ला रही है। तो नियोजित और BPSC शिक्षकों में कोल्ड वार चल रहा है। नई ट्रांसफर नीति को लेकर सोशल मीडिया पर BPSC शिक्षक और नियोजित शिक्षक आपस में आरोप लगा रहे हैं। BPSC शिक्षक कह रहे हैं कि नई शिक्षक स्थानांतरण नीति बेहद शानदार है और इस शानदार नीति को रोकने के लिए नियोजित शिक्षक के संगठन राजनीति कर रहे हैं। BPSC शिक्षक व्हाट्सएप पर अपने ग्रुप में मैसेज भेजकर नियोजित शिक्षकों पर विद्यालय की शिक्षा व्यवस्था को चौपट करने का आरोप लगा रहे हैं। नियोजित शिक्षकों को कह रहे हैं कि ये लोग अपने घर के नज़दीक रहकर हाजिरी बनाकर पूरे दिन अपने घर में पड़े रहते हैं। BPSC शिक्षक नई स्थानांतरण नीति का हर मीडिया प्लेटफॉर्म पर पुरजोर समर्थन कर रहे हैं। सराहनीय है स्थानांतरण नीति। BPSC शिक्षकों के संगठन बिहार युवा शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष हैं दीपांकर गौरव। उन्होंने बताया है कि नई शिक्षक स्थानांतरण नीति बहुत शानदार है। देश भर में ये अनोखा नियमावली है जिसमें प्रोबेशन पीरियड में कार्य करने वाले शिक्षकों को स्थानांतरण में शामिल होने का मौका मिल रहा है। दीपंकर गौरव ने आगे बताया है कि शुरुआत में हम लोगों को कहा गया था कि मेरिट के आधार पर पोस्टिंग होगी, लेकिन रैंडमाइजेशन तरीके से पोस्टिंग हो गई। ऐसे में BPSC के तहत उन लोगों की पोस्टिंग घर से 200 से 400 किलोमीटर की दूरी पर हो गई। ऐसे में नई नियमावली से BPSC शिक्षकों को घर के 20 से 40 किलोमीटर के दायरे के विद्यालय में काम करने का मौका मिलेगा। दीपंकर गौरव ने कहा है कि इस नियमावली में बस थोड़ी सुधार की आवश्यकता है। प्रदेश के 38 में से 8 जिले ऐसे हैं जहां सिर्फ एक अनुमंडल है। ऐसे में इन जिलों में शैक्षणिक अनुमंडल बनाकर शिक्षकों के स्थानांतरण का प्रबंध करना चाहिए। शिक्षा विभाग को छोड़कर सरकार में दूसरा कोई विभाग नहीं है जहां घर से इतने नज़दीक लोगों को काम करने का मौका मिलता है। महिला शिक्षकों के लिए पंचायत से बाहर और पुरुष शिक्षकों के लिए अनुमंडल से बाहर की पोस्टिंग का वो पुरजोर समर्थन करते हैं। अब नियोजित शिक्षकों में पुरुष वर्ग कर रहा है इसका बहिष्कार। नियोजित शिक्षकों के संगठन बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक संघ के अध्यक्ष अमित विक्रम ने बताया है कि निश्चित तौर पर BPSC शिक्षक इस नीति का समर्थन करेंगे, क्योंकि इससे वो अपने घर के करीब आएंगे। BPSC शिक्षकों को पोस्टिंग के लिए आवेदन करके घर के करीब भी आना चाहिए। नियोजित शिक्षक इस नीति से अपने घर से दूर हो रहे हैं, इसलिए नियोजित शिक्षकों में पुरुष वर्ग खासकर नई स्थानांतरण नीति का बहिष्कार कर रहे हैं। अब तक नियोजित शिक्षक वर्षों से घर के पास में विद्यालय में शैक्षिक कार्य करते रहे हैं। अब उनके घर से पोस्टिंग कोसों दूर हो जाएगी तो शिक्षकों के परिवार में पारिवारिक समस्या उत्पन्न हो जाएगी। जो जहां है वहीं बनाए राजकर्मी। अमित विक्रम ने यह भी कहा है कि नियोजित शिक्षकों में पुरुष वर्ग पॉलिसी का बहिष्कार कर रहा है और इस कारण ये वर्ग पोस्टिंग के लिए आवेदन नहीं करेगा। उनकी मांग यही है कि महिला शिक्षकों के तर्ज पर पंचायत से बाहर की पुष्टि पूर्ण शिक्षकों को दिया जाए जो वर्षों से अपने घर के पास कार्यरत है। उनकी मांग यह है कि नियोजित शिक्षकों को उनके ही विद्यालय में राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाए अथवा आसपास के विद्यालय में पोस्टिंग दी जाए ताकि शिक्षक अपने घर से दूर ना हो। कई शिक्षकों की उम्र 50 वर्ष से अधिक हो गई है और अभी तक घर के नज़दीक ही काम करते रहे। इस स्थिति में घर से अधिक दूर जाकर काम करना व्यवहारिक नहीं है। तो ये जो transfer-posting की पॉलिसी है जिसको लेकर के लंबे समय से इंतजार चल रहा था, तो शिक्षा विभाग की तरफ से ये जारी कर दिया गया। अब जारी होने के बाद इसका इंतज़ार है कि कब transfer-posting होगा, लेकिन इस पर जो है अब मतभेद शुरू हो गया है BPSC शिक्षक और नियोजित शिक्षकों के बीच, और यही कोल्ड वार जो है चल रहा है। इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।